हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर जिसका नाम है Himachali Vlogger Krishna. और फ्रेंड्स, ये कृष्णा करती है आप सभी का दिल की गहराइयों से बहुत बहुत स्वागत। आज ब्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ सुबह के टाइम से। और सुबह तो क्या बोल सकते हैं इसको, अभी दोपहर ही बोल सकते हैं, क्योंकि अभी टाइम हो चुका है सुबह के नौ साढ़े नौ का टाइम है। और मैं अभी जस्ट ही आई थी घास लेकर के, दस भी बज रहे होंगे शायद, मैंने टाइम नहीं देखा अभी। गोबर फेंक के और घास लेकर के मैं आई हूँ और जल्दी जल्दी मैंने वंशु को तैयार किया, उसको भेजा स्कूल के लिए। और बाहर पापा जी को रखा पानी नहाने के लिए। बड़ा वाला बेटा मेरा चला जाता है बहुत जल्दी सुबह स्कूल। तो मैं अब लगी थी यहाँ पे चूल्हे की लिपाई करने, क्योंकि आज है शुक्रवार और कल फिर शनिवार है। शनिवार के दिन ये लिपाई नहीं होगी, तो अभी मुझे बहुत सारा काम करना है। खाना वगैरह जो हमारा है वो सुबह ही हमने बना लिया है, पर मैंने अभी ब्रेकफास्ट नहीं किया है। जल्दी जल्दी के चक्कर में थी कि जल्दी जल्दी ये काम मेरा निपट जाए, तो मुझे फिर जंगल भी जाना होता है गाय लेने के लिए, क्योंकि आजकल मैं उनको लोगों के पास छोड़ के रखती हूँ। तो इसलिए सबसे पहले मैंने सोचा कि मैं कहाँ से वीडियो स्टार्ट करूँ, कहाँ से। तो कई बार ऐसा होता है कि कहाँ से करना, कहाँ से करना। और यहाँ पे मैंने आज मैं भूल गई थी पापा जी को बाहर तौलिया देना, क्योंकि वो नहा रहे थे, तो वो दोबारा अंदर आए थे, उन्होंने मांगा था, वही पकड़ाने गई थी। और चूल्हा भी आजकल ना ये जल्दी जल्दी काला होता है, खासकर आजकल और सर्दियों के दिनों में, क्योंकि आग ज़्यादा जलती है और धुआँ, गीला धुआँ निकलता है ना, तो बहुत ही ज़्यादा होता है। तो चौका हमारा हो गया। और यहाँ पे मैं इसको ना, एक छेद है जो कि चूहा यहाँ पे डेली डालता है, मैं इसको डेली बंद करती हूँ, डेली डालता है, पता नहीं कहाँ से चूहा आता है और यहाँ पे छेद करके जाता है, क्योंकि रसोई में जो रोटी वगैरह रखी होती है ना, उसी के लिए शायद ये चूहा आता है। और इसको आज भी बंद कर रही हूँ, देखना फिर ये कल परसों तक फिर से खोल देता है। खोलता ही रात के टाइम ही है, दिन को नहीं आता। तो अभी तो मैंने इसको फ़िलहाल के लिए बंद कर दिया और ऊपर से मैं इसको गोबर मिट्टी से लीप रही हूँ, पर ये फिर से खोल देगा, मुझे पता है इसका। और चूल्हा हमारा लीप चुका है, पर अभी सूखा नहीं है, तो शायद आपको ना काला काला दिख रहा है, ये अभी सूख जाएगा तो साफ़ हो जाएगा। और अब मैं फ़र्श की जो लिपाई है वो करनी स्टार्ट कर दी है। और अभी मुझे ना ढेर सारा काम करना है, मुझे खुद भी नहाना है। कपड़ों की बारी तो अब शाम को तीन बजे के बाद आएगी, क्योंकि जब तक एक बजता है तब तक मैं बहुत ज़्यादा थक जाती हूँ। और फिर मन करता है कि जब हमने लंच करना है तो थोड़ी देर हमने रेस्ट भी करना है।
और मेरी तबीयत अब पहले से ज़्यादा बेटर है, पर मेरे ना कानों में दर्द हो रहा था, सच में कान सुन सुन से रहते हैं। आजकल कुछ सुनना ही नहीं देता ढंग से तो मैं सोच भी रही थी कि ऐसा ना हो कि मैं बहरी हो जाऊँ जल्दी जल्दी। पर चलिए कुछ नहीं है, थोड़ा बहुत होना चाहिए, बीमार भी आदमी को बुखार वगैरह चलते रहते हैं, बस मैं टाइफाइड होने से डर जाती हूँ। बुखार वगैरह तो आने चाहिए इंसान को कभी कभी बीमार होना चाहिए इंसान, छः महीने में एक बार जुकाम बुखार आना चाहिए। ऐसे हमारे जो पुराने बुज़ुर्ग हैं वो कहा करते थे, क्या ये सच बात है? पर वो बात सच है, पर वो ना पहले के ज़माने में ज़्यादा सूट करती थी। आजकल की जो जनरेशन है उस पर ये बातें बहुत ही कम लागू होती है, क्योंकि आज की जनरेशन ना बिल्कुल नरम और नाजुक सी होती है। और यहाँ पे मैंने इसकी भी करी दी लिपाई।
अभी मैं चल पड़ी हूँ पानी लेने, क्योंकि पानी तो ज़रूरी है और वो डेली का वर्क है, करना पड़ेगा, क्योंकि पानी हमें पीना है तो पानी लेने हमें ही जाना पड़ेगा, पानी हमारे पास नहीं आएगा। और सुबह की शुरुआत हुई थी पहले बादलों के साथ और उसके बाद धूप के साथ, और अब फिर से आ चुके हैं बादल। दिखाती हूँ आपको मैं सामने का जो व्यू है वो। ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरह का जो मौसम है वो हो चुका है अभी, और पहले थोड़ी धूप थी, अब फिर से बादल हो गए हैं। और इस साइड को तो बहुत ही ज़्यादा घने घने बादल रहते हैं। और मैं जा रही थी यहाँ से, आपने बोलना रोज़ यही बोलती है, यहाँ से ही जाएगी जब रास्ता यहीं से है कृष्णा। सही बोला हम आप लोगों ने, मैं यहीं से जाऊँगी, रास्ता यहीं से है। और यहाँ देखिए पार सामने ना ये जो घाटी जैसी बनी हुई है ना, ये मुझे बड़ी खूबसूरत लगती है, खासकर आजकल के दिनों में पूरी हरियाली हरियाली से, जैसे ना बहुत बड़ा पर्वत बैठा है यहाँ पे। बात कर लेती हूँ मैं मेरी जो सेकंड पेमेंट है यूट्यूब से उसके बारे में, क्योंकि मैंने आपको पहले ही कहा था कि मैं ज़रूर बताऊंगी। और आप लोगों ने सही जो मैंने थंबनेल और टाइटल लगाया है वो बिल्कुल सही है। मेरी जो सेकंड पेमेंट है यूट्यूब से वो आ चुकी है, पर इसके पीछे जो भी क्रेडिट है वो सब आप लोगों को जाता है, क्योंकि आप लोगों ने सपोर्ट किया है और इसी की वजह से मुझे आज का जो ये दिन है वो देखने को मिला। थैंक यू सो मच आप सभी लोगों का। भगवान आपको ढेर सारी खुशियाँ दे, माता रानी आप सभी को ढेर सारी खुशियाँ दे, क्योंकि आप सभी लोगों की मेहनत है। मेहनत भले ही चाहे मेरी है, पर आप सभी लोगों ने साथ दिया हुआ है। और अगर आप सभी लोग मेरा सपोर्ट नहीं करते तो शायद मैं आज इस सेकंड पेमेंट की हकदार नहीं होती, जो मुझे सिर्फ़ और सिर्फ आप लोगों ने दिलाई है। शुक्रिया आप सभी लोगों का। और अब मैं आपको बताती हूँ कि जो मेरी फ़र्स्ट पेमेंट थी वो आई थी मेरी 24 मार्च को, यानी कि 24 मार्च 2022 को। और उसके बाद जो मेरी सेकंड पेमेंट है वो आई है मेरी 24 अगस्त को 2022। तो आप सभी लोगों को पता ही होगा फ्रेंड्स कि एक एक डॉलर करके हमारे सौ डॉलर कंप्लीट होते हैं, तब वो हमारे जो अकाउंट है उसमें ट्रांसफ़र होते हैं। तो मुझे कम से कम दूसरी बार पेमेंट लाने के लिए पाँच से साढ़े पाँच महीने लगे और इस बीच आप सभी लोगों ने मेरा बहुत सारा साथ दिया। इसके लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। और अगर आप सभी लोग सपोर्ट करेंगे तो मुझे लगता है कि वो दिन दूर नहीं जब मेरी पेमेंट हर महीने आएगी। और कितनी पेमेंट आती है तो मैं आपको बताती हूँ कि हमारी जो यूट्यूब से पेमेंट आती है, लगभग एक पेमेंट सौ डॉलर की किसी की भी यूट्यूबर की आती है तो वो होती है पचहत्तर सौ से आठ हज़ार के आसपास में। और मेरी भी फर्स्ट पेमेंट इतनी ही आई थी और जो second payment है वो भी इससे कम ज़्यादा ऊपर नीचे कभी हो जाती है, तो उसमें से मेरी भी दो तीन सौ रुपये ऊपर है और मेरे लिए बहुत ज़्यादा है, क्योंकि पैसा पैसा कमाई का जब हम अपनी कमाई से कमाते हैं तो कितना खुश नसीब होता है वो आदमी जिन लोगों को आप जैसे लोगों का साथ मिला। सच में मैं धन्य होगी और मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं इतनी गांव से होकर के आप लोग मेरा सपोर्ट करोगे और मुझे ये दिन देखने को मिलेंगे। थैंक यू सो मच आप सभी लोगों का एक बार फिर से सभी के लिए दिल से शुक्रिया। और फिर से रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज़ आप लोग ऐसे ही सपोर्ट कीजिएगा, क्योंकि अभी तो मंजिल बहुत दूर है, हमें बहुत दूर तक जाना है और हमारे साथ में मेरे जैसे भाई बहन और भी जुड़े हैं, हमें उन लोगों की भी हेल्प करनी है ताकि कल को वो भी यूट्यूबर बन सके और उन्हें भी कुछ यूट्यूब से अर्न हो, ताकि वो भी अपने पैरों पे खड़े हो सकें। मैंने भी बिल्कुल नहीं सोचा था और मुझे अभी हाल ही में सितंबर में मैंने चैनल खोला था 2020 में, तो मुझे भी दो साल होने वाले हैं यूट्यूब पे काम करते करते, पर पर मैंने कभी ये सोचा नहीं था कि ये पॉसिबल हो पाएगा। मेरा ना मुझे यूट्यूब के बारे में कुछ नॉलेज थी, ना मुझे ज़्यादा ज्ञान था, बट जो भी कुछ मैंने सीखा हुआ है वो मैंने सिर्फ़ और सिर्फ आप लोगों से सीखा है, आप लोगों ने मुझे सिखाया है और मुझे इस काबिल बनाया है कि हाँ मैं कह सकूँ आज कि आप जैसे लोग मेरी फैमिली का हिस्सा हो। थैंक यू सो मच आप सभी लोगों का दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। तो करती हूँ मैं आज की वीडियो को यहीं पे एंड, और आप लोगों ने मुझे इस बार उम्मीद से ज़्यादा दिया है। भी आप सबको खुश रखे और हमारा और आपका साथ हमेशा ऐसे ही बना रहे। करती हूँ इस ब्लॉग को यहीं पे एंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता दी आप सभी को मेरी ओर से।